क्या आपको भी गुलाब लगाने का अपने घर पर सोक है क्या आपने अपने गार्डन में गुलाब के पौदे लगाए हुए है तो हेलो एंड नमस्ते दोस्तो इंडिया ग्रीन गार्डन चेनल में आप सभी का स्वागत है क्या आपके गुलाब के पौदों की ग्रोथ रुख गई है क्या उन पर फूल नहीं आ रहे है तो आज इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे फटी लाजर आपके साथ सेर करूँगा जिन से आपके पौदे फूलों से भर जाएंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे गुलाब के पौदों की पत्यों के बारे में यदि गुलाब के पौदे की पत्यच सही रहेंगी इसकी ग्रोथ अच्छे से चलेगी तो यह हमारा पौदा जादा फूल में दे पाएगा आप देख रहें इस पौदे की ग्रोथ ठीक चल रही है इसी तरह से आप भी अपने पौदे की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं और पौदों से ज़्यादा फूल भी प्राप्त कर पाएंगे इसकी सॉयल मेडिया आप देख रहे हैं कि बार इसके कारण इसकी soil media कुछ डिम पोच चुकी है तो इसके लिए अब हम इस पौदे की गुड़ाई करेंगे तब ही जाके हम अपने पौदे पर ज़्यादा फुल ले पाएंगे तो चलिए दोस्तो फिर मैं इस पौदे की देखिए इस तरह से हमें गुड़ाई करनी है गुड़ाई हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसकी मिट्टी डिम पोच चुकी है फिर हम इसमें फटी लाजर डालेंगे तो हमारे पौदे पर पूरी तरह से इसका नुट्रिशन नहीं पहुच पाता तो हम इसलिए इसकी अच्छे से गुड़ाई करेंगे जब हमारे पौदे पर पूरी तरह से इसका फटी लाजर है उनका नुट्रिशन पहुचेगा तो हमारे पौधे तेजी से बढ़ने लगेंगे और पूरी तरह से पौधे healthy बने रहेंगे अब दोस्तो मैंने गुड़ाई कर ली अब इसमें जो मिट्टी है मैं उसे तोड़ लेता हूँ देखिए अच्छे से हमें तोड़नी है मिट्टी में आप देख पा रहे हैं बारस के कारण इसमें थोड़ी नमी बनी हुई है और यहां से इसमें देखिए एक ब्रांच भी निकली हुई है तो इस ब्रांच को तेजी से बढ़ने लग रहे हैं आप देखी रहे होंगे तो दोस्तों देखिए मिट्टी को मैंने पूरी तरह से तोड़ दिया है अब तोड़ने के बाद में कुछ इस तरह से आपको पूदा ये नजर आएगा इस पर देखिए कुछ वट से भी निकले हुए हैं और देखिए कुछ फूल खिलने की अवस्ता में इसकी जो नई नई गिरुट चल रही है तो ये काफी हेवी गिरुट चल रही है इस पूदे की तो चलिए दोस्तों मैं फटी लाजर भी आप लोगों को बताई देता ये मैंने कुछ पानी लिया हुआ है आप मेरे हाथ में देख पार है ये मैंने डिये पी के कुछ दाने लिये हुए है तो ये मैंने पानच है दाने लिये हुए इससे हमारे पौदे पर पूरी तरह से न्यूटरिशन मिलता है इसे डालने के बाद मैं मैं एक गोलो लोगा और करीबन 4-5 गंटे के लिए मैं ऐसी छोड़ दूँगा 4-5 गंटे बाद मिलते हैं आपको अब पूरे अपडेट के साथ ये देखिए दोस्तों पूरे 5 गंटे से उपर हो चुके हैं और ये हमारा फटी लाजर है जो की बनकर तैयार हो चुका है अब इसे हम अपने गुलाब के पौदे में यूज कर सकते हैं इस फटी लाजर का प्रियोग 15 दिन में एक बार हम सभी अपने गुलाब के पौदों में करेंगे इसका बहुती हमें अच्छा अपडेट मिलता है आप जो मेरा पौदा देख रहे हैं मैं इसी फटी लाजर का प्रियोग करता हूँ जिससे की मेरा पौदा हेल्दी बना रहता है जब भी कोई फटी लाजर आप डाले अपने पौदों में तो आपको चारो तरफ बिल्कुल भी नहीं डालना है तो ये देखी दोस्तो ये फटी लाजर मैंने डाल दिया तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ ये जो मैंने जानकारी दिया वो आपको आवसी पसंद आई होगी चेनल पर आप पहली बार आए हैं तो आप हमसे जुणने के लिए आप हमारे इंडिया गरीन गार्डन चेनल को सक्सक्राइब करें आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और सेर करना आप बलकुल भी मत बूलेगा ताकि और लोगों को ये जानकारी मिल पाए तो आप से फिर मुलाकात होगी किसी अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ ठैंक यू